Hello friends, आज की इस वीडियो में हम computer basic and P C software के बारे में पढ़ेंगे, जिसका कोर्स कोड है B C S zero eleven block one और यूनिट फोर। ठीक है, यूनिट थ्री तक हम पहले पढ़ चुके हैं, आप पिछली वीडियोस में जाके देख सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर यूनिट फोर का नेम है input output devices. ठीक है, input output devices क्या होते हैं, जिनके थ्रू इनपुट आउटपुट डिवाइस मतलब जिसके थ्रू हम कुछ इनपुट दे कंप्यूटर को और कुछ आउटपुट हमें उसके प्रोसेसिंग हो, उसके बाद में कुछ आउटपुट मिले, वो जो डिवाइस जिन डिवाइसेस के थ्रू किया जाता है उसको हम input output devices कहते हैं। ठीक है, तो जब हम किसी इनपुट डिवाइस या फिर आउटपुट डिवाइस का यूज़ करते हैं तो वो हम कंप्यूटर के अंदर जो हमारा सी पी यू होता है उसके अंदर कुछ पोर्ट्स होते हैं जिसकी हेल्प से हम इसको लगा पाते, कंप्यूटर से कनेक्ट कर पाते हैं। ठीक है, और फिर इसके बाद Input Devices क्या होते हैं, Pick Devices क्या होते हैं, Source Data Entry Devices क्या होते हैं और Output Devices क्या होते हैं, ये हम इसमें पढ़ेंगे। ठीक है, तो what is a port? Port क्या होता है? Port is a connecting socket, एक कनेक्टिंग सॉकेट होता है आउटसाइड the system. ठीक है, सिस्टम के बाहर। Into with different type of cables are plug, मतलब इसके अंदर क्या होता है, आपने देखा होगा कि जो हमारा सी पी यू होता है उसके पीछे बहुत सारे अलग अलग पोर्ट्स बने हुए होते हैं। ठीक है, उसके अंदर क्या होता है, कुछ parallel ports होते हैं, कुछ serial ports होते हैं, कोई Universal Serial Bus होते हैं जिसको हम U S B के नाम से जानते हैं, कुछ होते हैं smaller compu small computer system interface जिस S C S I port. ठीक है, इनका सभी का काम क्या होता है कि एक इसके थ्रू हम इनपुट जो Input Devices होते हैं या फिर Output Devices को कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सके और जिससे कि हमें जो भी हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हो वो हम उसको यूज़ कर सकें। ठीक है, ये होते हैं हमारे पोर्ट्स। तो पोर्ट्स में सबसे पहले parallel port कुछ इस तरह का दिखाई देता है। ठीक है, इसके अंदर जो ये ये हमें छेद से दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो जो इसका प्लग होता है उसके अंदर पच्चीस पिन्स होती हैं, तब इसके थ्रू हम उसको कनेक्ट कर पाते हैं और हर प्लग अलग अलग वर्क करता है। ठीक है, इसके थ्रू हम प्रिंटर या फिर स्कैनर को यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो parallel port है ये काफ़ी कम हो गए हैं, काफ़ी कम हमें देखने को मिलते हैं because U S B ने इन सभी का जो स्थान है वो छीन लिया है, क्योंकि U S B फास्ट है तो लोग उसको ज़्यादा यूज़ करते हैं। ठीक है, उसके बाद है serial port. Serial port कुछ इस तरह के दिखाई देते हैं। ठीक है, ये इसमें नाइन पिन से लेके ट्वेंटी फाइव पिन तक अवेलेबल होती है। ठीक है, ये जो serial port है अगर पैरेलल पे parallel port से इसकी तुलना की जाए तो जो parallel port है वो इससे ज़्यादा हाई स्पीड से वर्क करते हैं। ठीक है, इसके बाद है Universal Serial Bus जिसको हम U S B के नाम से जानते हैं और ये भी हमने काफ़ी देखा हुआ है। ठीक है, हम अपना फ़ोन भी यूज़ करते हैं तो उसमें भी हम चार्जिंग का जो चार्जर होता है उसके अंदर भी U S B को देख लेते हैं आराम से। और बहुत सारे कंप्यूटर कंप्यूटर्स में और जो हमारे C P U C P U है या फिर हम लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, सभी में हम U S B को ऑलमोस्ट देख लेते हैं। U S B अलग अलग टाइप्स के होते हैं, मतलब इसमें भी डिफरेंट टाइप्स होते हैं। U S B two point zero, U S B two point three वो इसका न्यू वर्जन है। ठीक है, इसी तरह से इसका भी यूज़ हम क्या कर सकते हैं, जितने भी हमारे Input Devices हैं, कीबोर्ड और माउस, माइक, स्पीकर, इन्हीं सब को कनेक्ट करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। ये थोड़े फास्ट होते हैं और ऑलमोस्ट जितने भी डिवाइसेस हैं तो इन इनको ना हम इजीली यूज़ कर सकते हैं, इसलिए हम USB को ज़्यादा प्रेफर करते हैं और आजकल यही सब जानते भी हैं, ठीक है। उसके बाद है Small Computer System Interface, जिसको हम S C S I port बोलते हैं, ठीक है। इनका भी यूज़ इसीलिए किया जाता है ताकि हम इनपुट और output devices को कनेक्ट कर सकें। USB की वजह से इनका भी स्थान छीन लिया गया है, लेकिन ये अभी भी यूज़ में है, ठीक है। हाई परफॉर्मेंस के लिए इनका यूज़ किया जाता है। इसके बाद आते हैं हमारे पास Input Devices. तो कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है जिसमें हमारे पास कुछ फंक्शंस कीज़, कुछ अल्फ़ाबेटिक कीज़, कुछ न्यूमेरिक कीज़, ठीक है, ये सारी हमें दिखने देखने को मिल जाती है। इसमें ऑलमोस्ट एक जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है उसमें वन ज़ीरो वन से लेके वन ज़ीरो फोर तक कीज़ हमें देखने को मिल जाती है, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास माउस। माउस तो हमें पता है राइट क्लिक और लेफ्ट क्लिक, ठीक है, और उसके बाद इससे हम स्क्रॉल कर सकते हैं, ये होता है। और जॉयस्टिक से जैसे हम इसको नॉर्मली प्ले के लिए यूज़ किया जाता है, इससे हम अप डाउन करके इसे गेमिंग कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास स्कैनर, स्कैनर भी एक इनपुट डिवाइस है, फिर वेबकैम भी इनपुट डिवाइस है और माइक और माइक्रोफोन, ठीक है, माइक्रोफोन भी एक इनपुट डिवाइस है। तो इनके बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, पता ही होगा। इसके बाद है Pick Devices. Pick Devices क्या होते हैं, जैसे कि हम किसी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रहे हैं, जैसे हमारी स्क्रीन पे कुछ दिखाई दे रहा है और उसको हम किसी भी किसी ऑब्जेक्ट के थ्रू उसको सेलेक्ट कर रहे हैं, तो वो डिवाइसेस क्या होते हैं, हमारे Pick Devices होते हैं, ठीक है। अब जो वो सिलेक्शन करना है जिस भी ऑब्जेक्ट का, वो टेक्स्ट भी हो सकता है या फिर कोई ग्राफिक्स में कुछ पिक्चर्स, आइकन, ये सारी चीज़ें हो सकती है, ठीक है। एग्जाम्पल्स ऑफ Pick Devices यानी कि लाइट पेन्स और टच स्क्रीन। टच स्क्रीन तो हमने देखा ही है और लाइट पेन का यूज़ भी हम Pick Devices के फॉर्मेट में ही करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद है source data entry devices. Source data entry devices क्या होते हैं कि जिसके थ्रू, जैसे हमारे पास कोई मशीन के द्वारा कोई ऐसी फिगर बना दी गई है जिसको हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ मशीन के थ्रू ही रीड कर सकते हैं, ठीक है। या फिर मैग्नेटिक चिप लगाई गई है जिसको क्या कर सकते हैं, कोई मशीन ही रीड कर सकती है, ठीक है। तो उसको हम Source Data Entry Devices बोलते हैं। There are much electronic devices that act as source data entry devices, मतलब बहुत सारे हैं जिनको हम यूज करते हैं। अब देखो सच एज स्कैनर, स्कैनर से क्या किया जाता है कि जो हमारी कोई भी, अगर मान लो अगर मेरे को किसी पेज को स्कैन करना है तो हम उस पेज को स्कैन करते हैं तो वो पेज क्या होता है, same to same as it is, ऐसे ही हमारा कंप्यूटर में चला जाता है, ठीक है। इसको Source Data Entry डिवाइस बोलते हैं। उसके बाद कैमरा भी होता है, सेम एज हमारी पिक्चर जैसी हम दिख रहे हैं वैसे ही हम उसके अंदर कैमरे के थ्रू दिखाई देते हैं, कहाँ पे, कंप्यूटर की स्क्रीन पे, ठीक है।
बारकोड रीडर भी इसी ऐसे यूज़ किया जाता है। उसमें क्या होता है, कुछ बारकोड्स होते हैं और वो किसी मशीन के थ्रू ही रीड किए जाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक चिप या फिर ऑडियो, ठीक है। इसके बाद है कुछ Output Devices. तो output devices like monitor. Monitor क्या होता है कि किसी स्क्रीन पे कुछ दिखाई दे रहा है, मॉनिटर सब कुछ सबको पता ही है, ठीक है। फिर headphone, speaker, internal hard disk sorry external hard disk, printer, plotter, scanner और प्रोजेक्टर, ये सारे क्या है हमारे Output Devices. I hope कि आपको ये समझ में आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई आपका सजेशन है या फिर कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। Thank you for watching.